तो hi guys, welcome back to our channel the short review. मेरा नाम है pallaavi और आज हम रिव्यू करने वाले हैं Raksha Bandhan movie का, रक्षाबंधन के दूसरे दिन। तो आइए शुरू करते हैं। रिव्यू स्टार्ट करने से पहले आपको ये बता दूं कि अगर आप लोगों ने लाल सिंह चड्ढा का रिव्यू देखा नहीं हो तो ऊपर आई बटन पे क्लिक करके ये वीडियो के बाद वो वीडियो देखना ना भूलिए। और हाँ गाइज, आप वीडियो देख लेते हो और सब्सक्राइब नहीं करते तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो Rakshabandhan movie one hour fifty minutes की एक छोटी सी मूवी है जो एक लिमिटेड स्क्रप्चर या एक मैसेज दिखाने की जो कोशिश की है हम ऑडियंस तक, जो बेस्ड है डाउरी पे, एक्सेप्टेंस पे, समाज की जो धारणाएँ होते हैं, फैमिली के वैल्यूज़, एक बॉन्ड दिखाने की कोशिश की है इस मूवी में। मूवी को डायरेक्ट किया है आनंद एल राय ने, जिन्होंने बहुत बढ़िया मूवीज़ बनाई है जैसे कि रांझना, अतरंगी रे, शुभ मंगल सावधान, तनु वेड्स मनु, और इस बार लेके आया एक फैमिली ओरिएंटेड ड्रामा। मूवी को प्रोड्यूस किया है हिमांशु शर्मा ने और इस मूवी की राइटर है कनिका ढिल्लों। Akshay Kumar का नाम इस मूवी में लाला केदारनाथ दिखाया गया है, जो कि एक चाट की दुकान संभालते हैं। इनकी चार बहनें दिखाई गई है जो कि इनकी शादी नहीं हो पाती because of, uh, many reasons जो मूवी में दिखाया है, जैसे कि डाउरी हो, एक्सेप्टेंस हो, समाज की जो धारणाएं हो या समाज का जो एक, uh, वल्नरेबल एक्सेप्टेंस का जो पार्ट दिखाया गया है, उसके वजह से उनकी बहन की शादी नहीं हो पाती। तो यहाँ पे प्रॉब्लम क्रिएट होता है Akshay Kumar के लव इंटरेस्ट में, जो कि दिखाई गई है bhumi Pednekar. उनकी शादी होते होते ही रह जाती है क्योंकि Akshay Kumar कहता है कि जब तक मेरी चारों बहनों की शादी नहीं होती तब तक मैं तुमसे शादी नहीं कर सकता। तो इसी सारे सिलसिले पे आगे मूवी बढ़ती है। अगर इस मूवी का आप लोगों ने अगर ट्रेलर देखा होगा तो आपको पूरी मूवी समझ में ही आई होगी कि किस मैसेज पे ये बनाई गई है। बट इसके साथ आपको एक क्यूट सा रिलेशनशिप भी देखने मिलेगा, एक बहन भाई का, उनकी नोक-झोंक, शरारतें और intense emotion. First half movie का अच्छा है, बट सेकेंड हाफ में मूवी काफ़ी ज़्यादा इमोशनल हो जाती है और एक ट्विस्ट भी दिखाया गया है। Akshay Kumar का इस मूवी में एक्टिंग ठीक ही है और चारों बहनों ने भी अपना कैरेक्टर अच्छे से निभाया है। मुझे प्रॉब्लम है एक बात की कि Akshay Kumar इस मूवी के मेन लाइमलाइट में है। चारों बहनों का जो स्क्रीन टाइम है, seema pahwa जो बहुत बढ़िया एक्ट्रेस है, उनका भी स्क्रीन टाइम मुझे कम दिखा, ऐसे मुझे फील हुआ मूवी में। अगर उनका ज़रा ज़्यादा पार्ट होता तो मूवी काफ़ी अच्छी बनती। बात करते हैं मूवी के पॉजिटिव्स के बारे में। तो मूवी में पॉजिटिव चीज़ ये है कि सब लोगों ने एक्टिंग बहुत अच्छी तरीके से की है। उसके साथ साथ जो गाने भी मूवी में है वो काफ़ी इमोशनल और हार्ट टचिंग है और जो मैसेज वो दर्शाना चाहते थे अपने ऑडियंस तक वो काफ़ी अच्छी तरीके से उन्होंने इस मूवी में डाला है। बात करते हैं मूवी के नेगेटिव्स के बारे में। तो मूवी में मुझे एक ही पार्ट नेगेटिव लगा है जो कि है उसके क्रीपी डायलॉग्स। जैसे कि उनके चारों बहनों में से एक, एक जो बहन होती है वो थोड़ी सी सावली है तो उसे कहते हैं तू काली अमावस की रात है। एक सिस्टर है जो थोड़ी हेल्दी दिखाई गई है तो उसे कहते हैं तू तेरा वज़न देखा अंडरटेकर जैसा है। और एक लड़की है मतलब एक बहन है तो वो उसे कहते हैं कि तू तो पर, मेरी परफेक्ट बहन है। तो ये जो परफेक्ट इम्परफेक्शन का जो कॉन्ट्ररी उन्होंने ऐड किया है बॉडी शेमिंग और रेसिस्ट डायलॉग्स डाल के, वो डालने की कोई ज़रूरत ही नहीं थी। उन्हों, उन्होंने क्या, वो क्या दर्शाना चाहते थे और वो क्या मतलब पुट ऑफ करना चाहिए थे पता नहीं मुझे, बट मुझे वो पार्ट मूवी में ज़रा भी अच्छा नहीं लगा। उसे छोड़ के मूवी ठीक ही है, एक वन टाइम वॉच मूवी है, तो मैं इस मूवी को देती हूँ थ्री पॉइंट वन स्टार्स। अगर आपको मेरा रिव्यू अच्छा लगे तो please do like share subscribe करना ना भूलिए और मुझे कमेंट में बताना कि आपको लाल सिंह चड्ढा पसंद आई या रक्षाबंधन। तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए रिव्यू के साथ, तब तक के लिए बाय।